महेंद्रगढ़ के kanina में जीएल पब्लिक school bus के दुर्घटनाग्रस्त होने और बच्चों की मौत के बाद जिला प्रशासन की नींद खुली है। शुक्रवार को परिवहन विभाग के साथ जिला प्रशासन की तरफ से मुहिम चलाकर स्कूलों की जांच शुरू की गई है। पहले ही दिन इसमें चौंकाने वाले तथ्य सामने आए हैं। हरियाणा के ट्रांसपोर्ट विभाग की assistant transport commissioner Vibhu Singhal खुद जिले के दौरे पर रहीं, जिन्होंने जिला उपायुक्त के साथ बैठक भी की। वहीं दूसरी तरफ चीफ सेक्रेटरी की वीडियो कॉन्फ्रेंस के बाद जिला प्रशासन अलर्ट दिखा। प्रशासन के इस अभियान के तहत पहले ही दिन की जांच में जिले के बानवे स्कूलों के वाहनों की फिटनेस एक्सपायर मिली है, जिसके बाद एसडीएम संजीव कुमार पहले टैगोर स्कूल पहुंचे, फिर अरावली स्कूल में जाकर बसों का निरीक्षण किया। निरीक्षण के दौरान टैगोर स्कूल की चार बसों के कागजात न होने पर इंपाउंड किया। नारनौल में भी प्रशासन ने बड़ी कार्रवाई करते हुए शुक्रवार को शहर के यदुवंशी शिक्षण संस्थान में वाहनों की जांच की। इस दौरान स्कूल प्रबंधन की तरफ से संचालित छह वाहनों के दस्तावेज पूर्ण नहीं होने पर उनको जब्त कर लिया है। टीम की इस कार्रवाई से स्कूल संचालकों में हड़कंप मच गया है। एसडीएम डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने बताया कि जिला प्रशासन के निर्देशों के तहत टीम ने शहर के यदुवंशी शिक्षण संस्थान में वाहनों की जांच के लिए पहुंची थी। टीम ने जब वाहनों की जांच की तो बसों के दस्तावेज सही मिले, जबकि टेम्पो और टेम्पो टैक्स वाहनों के दस्तावेजों की जांच की गई तो उनमें कई की फिटनेस नहीं थी, जबकि कुछ के इंश्योरेंस तक भी नहीं थे। इस पर एसडीएम जितेंद्र कुमार ने कड़ी नाराजगी जाहिर की। उन्होंने कहा कि यह अभियान लगातार चलाया जाएगा। वहीं एसडीएम kanina सुरेंद्र सिंह ने आरकेवाई स्कूल kanina का एक वाहन इंपाउंड किया। एसडीएम सुरेंद्र सिंह ने कहा कि वाहन के कागजात पूरे न होने के कारण वाहन को इंपाउंड किया गया। उन्होंने कहा कि भविष्य में सभी स्कूलों के वाहनों को चेक किया जाएगा तथा जिस भी वाहन के कागजात पूरे नहीं होंगे उसे वाहन को इंपाउंड कर स्कूल संचालक के खिलाफ भी कार्यवाही की जाएगी।